आना।
तुम यहाँ क्या कर रही हो?
वही जो तुम करने आई हो, लेकिन पता नहीं विक्टर यहाँ पर क्या करने आया होगा। ये विक्टर ही था ना? मैंने सही पहचाना ना?
तुम तो कहीं पे जाने वाली थी, है ना?
हम्म, तो मेरा शक सही निकला। बताओ।
तुम बहुत टेंशन में लग रहे हो। क्या अभी तक पैसों का बंदोबस्त नहीं हुआ है?
मैं कोशिश कर रहा हूँ।
मुझे गलत मत समझना, मैं हमदर्दी नहीं जता रही हूँ।
मुझे उसकी ज़रूरत नहीं है।
तुम्हारी अकड़ नहीं गई। इतना सब कुछ हो गया, अब भी अकड़ रहे हो। अगली बार जरा सोच समझ कर लोगों से दोस्ती करना।
तुम्हें हम पर भरोसा नहीं है? मैंने हमेशा बजट कैलकुलेशन ऐसे ही किया है और इससे पहले तो डिपार्टमेंट में किसी को कोई दिक्कत नहीं हुई है। और हमारा हर इवेंट सक्सेसफुल भी रहा है। लेकिन आज तुमने सबके सामने मुझे शर्मिंदा किया है।
वो मेरा कहने का मतलब नहीं था। बात यह है कि मैं किसी और को तुम्हारे साथ फ्लर्ट करते हुए नहीं देख सकता।
फ्लर्टिंग, कम ऑन।
और मुझे भी लगा कि तुम उसके साथ काफ़ी कंफर्टेबल लग रही थी।
क्या कह रहे हो?
याद है ना?
ये इतना स्टबर्न क्यों होता जा रहा है? क्या इसे सब कुछ समझ में आ गया है? मैं क्या करूँगी अगर उसने सब कुछ डबल चेक करना शुरू कर दिया तो? विक्टर कल पैसे लेने आ रहा है। नहीं, उसे बजट पर आज के आज साइन करना ही होगा। मेरे पास और कोई ऑप्शन नहीं है।
ये सब क्या हो रहा है?
बेबी, प्लीज़ मुझे कार की चाबियाँ दे सकते हो?
क्या तुम कुछ भूल गई हो?
हाँ, अपना वॉलेट। तुम अंदर चले जाओ। मैं अपने कॉलीग्स के लिए कॉफ़ी लेकर आती हूँ, ओके? चाबी तुम्हें बाद में वापस दूँगी।
ठीक है।
तुम यहाँ क्या कर रहे हो? मैंने तुमसे कहा तो था कि जब पैसे मिलेंगे खुद कॉल करूँगी।
लेकिन तुम्हारा कॉल तो कभी आता ही नहीं। सुबह शाम तुम्हारे कॉल का वेट करता रहता हूँ। तुमने मुझे बेवकूफ़ समझ रखा है। तुम अकेले ही स्मार्ट नहीं हो।
धीमी आवाज़ में बात करो। जो भी कहने आए हो फटाफट बोलो और यहाँ से चलते बनो।
क्या तुम नहीं जानती मैं क्या बात करने आया हूँ? फिर से बताऊँ? मैं अपने पैसे लेने आया हूँ।
मैंने तुमसे कहा था कि तीन चार दिन में तुम्हारे पैसे दे दूँगी और तुमने हाँ भी कहा था।
लेकिन मेरा प्लान फिर थोड़ा बदल गया। मुझे पैसे आज ही चाहिए, और वो भी पूरे पैसे।
फिलहाल मेरे पास कुछ नहीं है।
तो फिर ठीक है, तुमने मेरे लिए कोई रास्ता नहीं छोड़ा है। अगर तुमने आज मुझे पैसे नहीं दिए तो फिर मैं तुम्हारे पति के पास जाऊंगा, और जहाँ तक मुझे पता है उसे कोई फाइनेंशियल प्रॉब्लम नहीं है। तुम अपने पति से भी पैसे मांग सकती हो। हाँ, तुम्हें डर लगता है, ओहो, कि तुम्हारा पति तुम्हारा वो वीडियो देख लेगा जिसमें तुम आधे कपड़ों में बहुत सेक्सी नजर आ रही हो और शायद उसको चीट भी करने वाली हो। आ, मुझे लगता है ना ऐसे वीडियो के लिए मुझे कुछ और ज़्यादा पैसे मांगने चाहिए, नहीं? हुँ?
अपनी बकवास बंद करो, सुना तुमने?
ओह, गुस्से में और सेक्सी लगती हो तुम। चलो ठीक है, मैं हालिया को ही फ़ोन कर लेता हूँ। हालिया, वो मुझे तुम्हारे ऑफिस में आने के लिए मदद कर देगी।
मैं वादा करती हूँ तुम्हें पैसे मिल जाएंगे। मुझे दो दिन का वक्त दे दो।
दो दिन का वक्त नहीं है तुम्हारे पास। अब इसके बाद कोई बहाना नहीं चलेगा। मुझे कल शाम तक मेरे पूरे पैसे चाहिए, ओके?
अब यहाँ से दफा हो जाओ।
वक्त बहुत कम है बेबी। बेबी डॉल, टिक टिक।
आना।
तुम यहाँ क्या कर रही हो?
वही जो तुम करने आई हो, लेकिन पता नहीं विक्टर यहाँ पर क्या करने आया होगा। ये विक्टर ही था ना? मैंने सही पहचाना ना?
तुम तो कहीं पे जाने वाली थी, है ना?
हम्म, तो मेरा शक सही निकला। बताओ विक्टर यहाँ क्या करने आया था? उसके साथ तुम्हें ऐसा भी कौन सा काम था?
तुम इतने सवाल क्यों पूछ रही हो?
क्या जवाब नहीं दोगी? ये झूठ भी नहीं कहोगी कि तुम्हें वो अचानक यहाँ मिल गया था या फिर वो हालिया से मिलने आया होगा। कोई तो बहाना होगा ना?
हाँ, मैं अचानक उसे यहाँ पर मिल गई थी। लेकिन तुम मुझसे ये सारे सवाल क्यों कर रही हो? कहीं तुम ये तो नहीं सोच रही थी कि ऑनरी पर यह हमला मैंने करवाया था और विक्टर मुझसे उन बदमाशों की पेमेंट कलेक्ट करवाने आया है?
क्या तुमने ऐसा नहीं किया था? वो गुंडे तुमने नहीं भेजे? तुमने अभी कहा कि तुमने उसे पेमेंट नहीं किया। फिर तो अजीब बात है, इसे मैं इत्तेफाक भी नहीं कह सकती। तुम विक्टर से यहाँ वहाँ टकराती रहती हो, मुझे इसकी वजह जाननी है। शक होता है मुझे, तुम दोनों पर शक हो रहा है। क्या पता वो सब तुमने ही विक्टर से करवाया हो।
गौर कितनी बड़ी कुत्ती है।
ओके, ये वाला, ये वाला और ये वाला भी, इसे बेचकर पैसे मिलेंगे। शिट,
आप खुद से बातें क्यों कर रहे हैं और आप यहाँ वहाँ क्यों घूम रहे हैं?
उठ गए, यहाँ पर आओ,
हम्म,
जल्दी आओ, इसमें कपड़े रख दो, हमें सब बेचना है, सारा सामान जितनी जल्दी हो सके सब बेचकर पीछा छुड़ा लूंगा।
बताइए। हम्म, आ, हम्म, लेकिन क्यों?
हमें पहले ही समझ लेना चाहिए था कि वो सामान कहाँ से लाता है।
आप क्या कहना चाहते हैं?
ओजाना उसे ढूंढ रही है, उसकी हालत खराब है, वो उससे पैसे लेकर भाग गया, लगभग बीस हजार डॉलर।
हम्म, हम्म, कितने लिए हैं?
समझ गए तुम?
हेनेडी, अगर वो इस वक्त मेरे सामने आ जाए तो मैं उसका थोबड़ा तोड़ डालूँगा। उस बेचारी औरत के पैसे लेकर भाग गया वो। मुझे उस कमीने को अपने घर के अंदर नहीं आने देना चाहिए था।
हम्म हम्म।
मुझसे गलती हो गई, वो कभी नहीं सुधरने वाला।
ये तो सच में बहुत बुरा हुआ है। उस बेचारी औरत ने भी उन पर भरोसा कर लिया था।
यहाँ से भागने से पहले उसने सिर्फ़ ओजाना से ही पैसे नहीं लिए, बल्कि और लोगों से भी लिए हैं। वो किसी औरत के बिज़नेस करने वाले पैसे थे। हमें वो पैसे चुकाने होंगे, इसीलिए ये सारा सामान हमें बेचना पड़ेगा।
पर पापा, हम क्यों पे करेंगे? पैसे जिसने लिए हैं वही उन्हें वापस कर देगा ना।
तुम्हें समझ में क्यों नहीं आ रहा है? उसने हमारे ऊपर बहुत पैसे खर्च किए और उधर देखो, वो ये अजीब सा पुतला उठा कर ले आया है। देखो, उसे यहाँ लाकर रख दिया। क्यों? क्योंकि वो हमारे साथ रहता था। आज वो लोग मुझसे सवाल पर सवाल पूछ रहे हैं। मुझे डर है मुझे पुलिस ने पकड़ ले।
ठीक है, जरा बताइए कितने पैसे दिए थे?
दो हज़ार डॉलर्स।
अरे ये तो बहुत है।
हम्म।
मुझे ये बताइए, आपको पता नहीं था कि वो पैसे कहाँ से आए थे?
मुझे पता होना चाहिए था, मैं उसे बीस सालों से जानता हूँ। वो एक नंबर का लुटेरा है, किसी को भी लूट लेता है। मैं पहले क्यों नहीं समझा?
आपको लेने ही नहीं चाहिए थे। इसमें आपकी कोई गलती नहीं है पापा।
भले ही मेरी गलती ना हो, लेकिन मैं ओजाना की मदद करना चाहता हूँ। उसके पास दूसरे के पैसे थे। अब सभी को उसके बारे में पता चल गया। सबसे बड़ी बात तो वो यहाँ पर रहता था। सबको लग रहा है कि मैं भी इसमें शामिल हूँ। मुझे लगता है कि पुलिस मुझे पकड़ कर ले जाएगी। इसीलिए कर्जा चुकाने के लिए मुझे पैसे देने पड़ेंगे और मेरे पास नहीं है। इन सबको बेच दूँगा।
पापा, आप ऐसे ही घबरा रहे हैं, आपने कुछ नहीं किया है। पुलिस आएगी, मैं उन्हें सब सच बता दूँगा।
पुलिस को बता दोगे? अरे वो तो मैं भी कर सकता हूँ, समझे? ए, इन सब सामान को बेचकर मैं उनके पैसे वापस कर दूँगा। कम से कम थोड़े पैसे तो दे दूँगा।
एक मिनट पापा, मेरे पास अब भी कुछ बचे हैं। हाँ, हेनेडी ने मुझे दिए थे। आप इन्हें भी भेज दीजिए, ठीक है?
इनबॉक्स चेक करो, मैंने तुम्हें ईमेल भेजा है। तुम्हें उसमें उस फैक्ट्री के सारे कॉन्ट्रैक्टर्स का नंबर मिल जाएगा जो आना के साथ प्रमोशनल इवेंट से काम कर रहे थे।
हम्म हम्म। टोटल कितने हैं?
बहुत हैं, काफ़ी लंबी लिस्ट है। मैंने उनमें से कईयों के साथ कांटेक्ट किया है, उन्होंने मुझे ओरिजिनल कॉस्ट की कॉपी ईमेल की है। तुम्हें जानकर हैरानी नहीं होगी कि ओरिजिनल लिस्ट से याना के अप्रूव करवाई हुई बजट की अमाउंट मैच नहीं हो रही, जिस पर डेनिस ने खुद सिग्नेचर किए हैं।
हाँ हाँ। यहाँ पर ये जो एक कंपनी है, इसे मैं जानता हूँ, ये साउंड इक्विपमेंट को रेंट पर देती है।
हम्म।
मैं इनकी ट्रेड रिप्रेजेंटेटिव को अच्छी तरह से जानता हूँ।
हाँ, इस कंपनी पर तो मेरा भी ध्यान गया था। साउंड इक्विपमेंट और स्टेज को रेंट पर हायर करके कोई भी बड़े अमाउंट का झोल कर सकता है।
ये तो सच में बहुत है। मैं इन्हें बाद में चेक कर लूँगा और मैं पूरी कोशिश करूँगा कि मैं उसी वक्त तुम्हें सारी इन्फॉर्मेशन मेल कर दूँ।
ओके।
हेलो ओलिया,
हेलो पेड्रो, आज फिर से लेट आए हो?
माफ़ी चाहता हूँ। मुझे तो लगा था कि मेरे दो हफ्ते पूरे हो गए, इसलिए मुझे नौकरी से निकाल दोगी।
नहीं नहीं, काम तो तुम्हें अभी करना ही पड़ेगा।
आपका बहुत बहुत शुक्रिया। ओलिया, दरअसल बात यह है कि मैं आपसे एक और फेवर मांगना चाहता हूँ।
कैसा फेवर?
क्या आप मुझे अर्निंग सर्टिफिकेट दे सकती हैं?
वो तुम्हें किस लिए चाहिए?
मैं लोन अप्लाई करना चाहता हूँ।
और वो लोन कैसे चुकाओगे?
किश्तों में चुकाऊंगा। मैं दिन रात मेहनत करूंगा। मेरी सैलरी से कर्जा चुका दूंगा।
दो हफ्तों में तो तुम जॉब छोड़ने वाले हो, फिर कर्ज कैसे चुकाओगे? क्या तुमने नई जॉब ढूंढ ली है?
नहीं,
अगर तुम पे नहीं कर पाए तो? इंटरेस्ट मिलाकर तुम्हें दुगुनी कीमत अदा करनी होगी। बैंक तुम्हें सू कर देगा और दोबारा जेल भेज देगा।
उसकी नौबत कभी नहीं आएगी।
आह पेड्रो, तुम्हें अंदाजा भी नहीं कि किचन में उन लड़कियों की क्या हालत हो रही है। सच कहूं तो तुम्हारी जगह अगर मैं होती तो कभी कर्ज ना लेती। ये हेनेडी की गलती है, उसे पैसा लौटाने दो।
पैसे तो लौटाने ही पड़ेंगे, क्योंकि इसमें गलती मेरी भी है।
मैं तुम्हें सर्टिफिकेट दे दूंगी।
आपका बहुत बहुत शुक्रिया। एक बात और कहनी थी, क्या मैं दो तीन दिनों के लिए छुट्टी ले सकता हूँ? मुझे पहली किश्त भरने के लिए पैसे जमा करने हैं और आपको मुझे उन छुट्टी के दिनों के लिए पेमेंट करने की ज़रूरत नहीं है।
तुम्हें कुछ दिनों की छुट्टी मिल जाएगी और सर्टिफिकेट भी मिल जाएगा। अब काम पर लगो।
Thank you so much Auliya, thank you. अपना खाना एंजॉय कीजिए।
मुझे अभी भी लग रहा है कि हमें सीधा पुलिस के पास जाना चाहिए था।
पेट्रो ने थोड़ा सा वक्त मांगा है। उसने वादा किया है वो पैसे लौटा देगा।
उसे ऐसे घटिया इंसान से दोस्ती की क्या जरूरत थी? ऐसे लोगों से दूर रहना चाहिए। मैं तुम्हें बता रही हूँ, तुम्हें मर्दों के बारे में कुछ भी नहीं पता है। बेवकूफ तो मैं हूँ कि उसकी तारीफें सुना करती थी तुम्हारे मुंह से।
आप बहुत समझदार हैं कैटरीना मैडम।
तुम्हें सच में लगता है कि ये पेट्रो एक शरीफ इंसान है?
हम्म, हाँ, लगता तो यही है। और ये भी तो सोचिए, अगर हमने रिपोर्ट फाइल कर दी तो पुलिस यहाँ हर रोज आया करेगी, तरह तरह के सवाल पूछेगी और परेशान करेगी। आपके बेटे को ये बात पता नहीं चलनी चाहिए, वरना हमें बहुत डांट पड़ेगी।
हम्म। नहीं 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 नहीं, उसे बिल्कुल कुछ पता नहीं चलना चाहिए।
नहीं नहीं, बिल्कुल नहीं।
ठीक है, तुमने उस रेनोवेशन टीम को वापस भेज दिया?
हम्म, दिल पर पत्थर रखकर उन्हें भेजना पड़ा। मैं मैं अपने पैरों पर खड़ी होना चाहती थी। लेकिन इस वक्त मुझे ये फ़िक्र लगी हुई है कि पेट्रो इतने पैसे कहाँ से लेकर आएगा।
उसने वादा किया है, उसकी प्रॉब्लम है।
मैं उसे तकलीफ़ नहीं देना चाह रही थी। उसका एक बेटा भी है। पता नहीं वो बेचारा कहाँ कहाँ से उधार मांगेगा। कहीं वो अपनी किडनी गुर्दा ही ना बेच दे। मुझे अभी एक ख्याल आया है। पता नहीं किडनी के बिना लोग कितनी देर जी पाते हैं।
ओजाना पागल हो गई हो, क्या बोल रही हो? वो आदमी कभी अपनी किडनी नहीं बेचेगा।
किडनी?
अ,
क्या आप दोनों किडनी ऑपरेशन के बारे में बात कर रही हैं? ओजाना, क्या तुम मुझे कुछ बताना चाहोगी?
अ, नहीं, बात यह है कि ओजाना रीशा के लिए कुछ बना रही है। देखो, ये किडनी के लिए हेल्दी होता है, इसलिए किडनी का ज़िक्र किया था।
हाँ।
तो मतलब ओजाना को कुछ नहीं हुआ है, कहीं इसको कोई।
नहीं नहीं, हम दोनों गप्पे मार रहे थे।
फिर ठीक है।
मुझे वलेरिया से बार बार झूठ बोलकर बड़ी शर्मिंदगी हो रही है। शायद हमें इसे सब कुछ बता देना चाहिए।
ओजाना, मुँह बंद रखना। हम किसी कीमत पर किसी को कुछ नहीं बताएँगे। समझ गई तुम?
ओह।
Thank you.
मैं क्या करूँ? उसे कॉल करके पूछ लूँ?
क्या हुआ? तुम इतनी परेशान क्यों हो?
प्लीज़ आप मुझे एक बात बताइए, क्या मैं उसकी दोस्त नहीं हूँ?
क्या?
मुझे ऐसा लगता है कि वो मुझसे कुछ छुपा रही है। मैं उससे पूछती रहती हूँ उसे क्या हुआ है, लेकिन देखिए ना वो क्या कर रही है।
तुम किसके बारे में बात कर रही हो?
रिशा, मैं जानती हूँ उसे क्या हुआ है।
हाँ बोलो।
उसे उसे किडनी की प्रॉब्लम है, लेकिन वो बता नहीं रही। माँ और वो मुझसे इस बारे में बात तक नहीं करना चाहती, मुझसे ये बात छुपा रही हैं, जैसे कि मैं उनकी दुश्मन हूँ, जबकि मैं उनकी मदद करना चाहती हूँ।
तुम इस वक्त बहुत गुस्से में हो। थोड़ी देर के लिए बैठ जाओ, बैठ जाओ। अब प्लीज़ मुझे बताओ कि उसकी किडनी को क्या हुआ है, बताओ मुझे। हम्म? तो?
नहीं, मुझे पक्का तो नहीं पता है, इसलिए मैं डॉक्टर को कॉल करके पूछना चाह रही थी। मेरे ख्याल से हमें उसे हॉस्पिटल भेज देना चाहिए।
हम्म हम्म।
वहाँ उसकी अच्छी केयर हो पाएगी, वो ठीक हो जाएगी। पता पता चलने के बाद मैं चुप नहीं बैठ सकती। वो वो भी तो हमारी फैमिली मेंबर है ना, क्या मुझे उसकी मदद नहीं करनी चाहिए? मैं उसे
लेकिन वो अकेली नहीं है। मेरी माँ और ओजाना बहुत अच्छी दोस्त हैं।
हम्म हम्म आपस में बात करती है, मुझे कुछ नहीं बताती, जैसे मैं कोई बाहर वाली हूँ।
मुझे खुशी है कि मेरी माँ और ओजाना की आपस में इतनी पटने लगी है। वो दोनों बेस्ट फ्रेंड बन गई हैं। शायद उसे थोड़ा सा वक्त चाहिए। अपनी बीमारी के बारे में अभी अभी पता चला है और वो हिम्मत नहीं जुटा पा रही होगी। तुम्हें याद है वो कैसा रोया करती थी? हमेशा।
हाँ बिल्कुल।
शायद इस वक्त वो तुमसे और मुझसे बात करने में कंफर्टेबल नहीं है। इसमें कोई बड़ी बात नहीं है। हमें थोड़ा इंतजार करना चाहिए, वो सब बता देगी।
हाँ हाँ।
फिर हम मसला हल कर लेंगे।
क्या आपने पेट्रो का सर्टिफिकेट साइन कर दिया?
हाँ, मैंने साइन कर दिया है। वो तो करना ही था ना।
अगर कल को वो आपको लोन साइन करने के लिए कहेगा तो आप साइन कर देंगी?
तुम जानती हो ना क्या हो रहा है? वो उस कर्ज को चुकाने के लिए दिन रात मेहनत कर रहा है जो उसने लिया ही नहीं है। सच्चा इंसान ऐसा ही करता है।
सच में? अपने क्रिमिनल दोस्त को पहले तो उसने अपने घर में रखा और फिर हीरो बन रहा है। <laughs> मुझे लगता है कि इस वक्त उसका वो फ्रॉड दोस्त इसे पैसे भेज रहा होगा ताकि वो किसी तरह पुलिस तक जाने से बच जाए, है ना?
पेट्रो ऐसी गिरी हुई हरकत कभी नहीं कर सकता। वो बेचारा खुद फंस गया है यहाँ पे।
हाँ हाँ, पैसे खर्च करते वक्त उसने ये सोचा भी नहीं होगा।
ल्यूबा, तुम्हें आखिर हो क्या गया है? तुम ऐसे क्यों बोल रही हो? कल तुम उसके हक में बात कर रही थी, उसे डिफेंड कर रही थी, अब तुम उसे कोस रही हो। इसमें उसका कोई कसूर नहीं है। गुस्से में कुछ भी बोले जा रही हो, लेकिन तुम्हें उसकी परवाह है।
क्या मुझे परवाह है? बिल्कुल नहीं, मुझे कोई फर्क नहीं पड़ता। उससे जुड़ी किसी बात से मेरा कोई वास्ता नहीं।
हम्म, मुझे तो उस बेचारी लड़की पर तरस आ रहा है और कटरीना जी पर भी। वो दोनों पता नहीं इस चक्कर में कैसे फंस गईं। काश मैं किसी तरह उनकी मदद कर पाती, लेकिन पता नहीं कैसे मदद करूं।
पेट्रो जानता है उसकी मदद कैसे करनी है। वो बैंक चला गया है, उसने लोन की बात की है। अब तीन तीन नौकरियां करके वो लोन चुकाएगा।
अब मान लो तुम्हें सच में उसकी फिक्र है।
बस करो, अब पेट्रो और ये सब बातें करना बंद कर दो। जिसे जो करना है वो करे, मुझे कोई फर्क नहीं पड़ता।
Hello everybody.
हम्म, hello Pedro.
Hello, अब तुम कैसे हो पेट्रो?
हाँ, कैसे हो तुम?
कुछ भी अच्छा नहीं है। मेरा लोन अप्रूव नहीं हुआ। मैं किसी से उधार भी नहीं ले सकता। मेरे घर पर जो सामान पड़े हुए हैं उसे बेचने के लिए मुझे जाना होगा। ओलिया, मेरी रिक्वेस्ट है, आप मेरी कार खरीद लीजिए। वो अच्छी कंडीशन में है। मैंने चेक किया, उसका मार्केट प्राइस दो हज़ार डॉलर है, लेकिन मैं आपको सस्ते में दे सकता हूँ। आप उसे अपने काम में ले सकती हैं।
मुझे यकीन नहीं हो रहा, तुम मजाक कर रहे हो। उस खटारा को खरीदकर मैं क्या करूंगी?
अगर उसे रिपेयर करवा दोगी तो बहुत अच्छी कार है।
लेकिन प्रॉब्लम यह है कि मुझे गाड़ी नहीं चाहिए।
सच्ची पेट्रो, मेरे पास ड्राइविंग लाइसेंस होती, पैसे होते तो मैं गाड़ी खरीद लेती। तुम हिम्मत मत हारना, तुम ये कर सकते हो। तुम तुम रास्ता निकाल लोगे।
शुक्रिया।
फिर तो मैं उसे ऑटो मार्केट में बेच दूंगा। ठीक है, मैं चलता हूँ, बाय।
जल्दी वापस आ जाना।
मेरे कान बज रहे थे या वो कलूजी सच में यहाँ आया हुआ था?
उस कलूजनी का नाम पेड्रो है। हाँ, वो आया था।
रुको, रुक जाओ पेट्रो, रुक जाओ।
क्यों?
मुझे लगता है हमें आपस में बात कर लेनी चाहिए।
किस बारे में?
क्या यहाँ बैठकर बात कर सकते हैं?
ठीक है, बोलो क्या बात करनी है?
तुम बहुत टेंशन में लग रहे हो। क्या अभी तक पैसों का बंदोबस्त नहीं हुआ है?
मैं कोशिश कर रहा हूँ,
मुझे गलत मत समझना, मैं हमदर्दी नहीं जता रही हूँ।
मुझे उसकी ज़रूरत नहीं है।
तुम्हारी अकड़ नहीं गई। इतना सब कुछ हो गया, अब भी अकड़ रहे हो। अगली बार जरा सोच समझकर लोगों से दोस्ती करना। जानते हो, तुम्हें इंसानों की परख नहीं है, इसलिए तुम फंस जाते हो।
सुनो लियुबा, मैं अपनी गलतियों के बारे में बात नहीं करना चाहता।
तुम्हें करना चाहिए, इस उम्र में तुम्हें अकल आ जानी चाहिए।
अकल तो मुझ में आ गई है। मुझे अपनी कमजोरी उसको नहीं बतानी चाहिए थी। शायद इसी वजह से मेरे दोस्त को यह क्राइम करना पड़ा।
ये तुम क्या कर रहे हो? मैं समझी नहीं। इसे क्राइम का क्या लेना देना है? चोरी किसी ने की है और इल्जाम तुम ले रहे हो। ये बेवकूफी है। तुम्हारा वो दोस्त क्रिमिनल है, धोखेबाज है।
हाँ, तुम तो मुझसे ज़्यादा उसके बारे में जानती हो।
तुम बेवकूफ हो। इसे रख लो।
यह क्या है?
पैसे हैं। मैं कब से सेविंग कर रही थी, लेकिन तुम्हें इसकी जरूरत है।
तुम्हें यह कहाँ से मिले?
मैं हमारा घर खरीदने के लिए बचा रही थी, लेकिन अब उसकी कोई ज़रूरत नहीं पड़ेगी। तुम ये पैसे देकर अपना कर्ज चुका लो।
तुम ये सब क्यों कर रही हो?
हाँ, तुम्हारे पास और कोई रास्ता है क्या? तुम्हें समझ में क्यों नहीं आता?
ल्यूबा, क्या तुम्हें मेरी फिक्र हो रही है?
<laughs> मुझे नहीं पता तुम क्या कह रहे हो, मुझे परवाह है या नहीं। तुम बस पैसे लो और यहाँ से दफा हो जाओ। मुझे फिक्र इस बात की है कि वो पुलिस के पास भी जा सकते हैं और कुछ नहीं, लेकिन किसी को पता नहीं चलना चाहिए कि ये पैसे मैंने तुम्हें दिए हैं। ठीक है, याद रखना इस बात को।
मैं दोबारा जेल नहीं जाऊंगा, कोई ना कोई रास्ता निकाल लूंगा।
क्या तुम मुझे एक बात बताओगे? मुझे एक बात बताओ, पूरे शहर में यहाँ वहाँ पैसे ढूंढ रहे थे, अब तुम्हारी पुरानी दोस्त होने के नाते मैं तुम्हें पैसे उधार दे रही हूँ, तो तुम मना कर रहे हो। क्या ये अक्लमंदी है?
पेट्रो, तुम मुझे इन पैसों का इंटरेस्ट दे सकते हो, मतलब हाँ, इसे उधार समझ कर रख लो।
क्या सच में?
एक परसेंट।
पर डे?
नहीं बेवकूफ, पर मंथ। <laughs> कहीं ये ज्यादा तो नहीं?
एक परसेंट इंटरेस्ट और वो भी हर महीने। <laughs>
मैं इसे बेचना तो भूल ही गई थी। अ, इससे जो पैसे मिलेंगे, इससे तुम्हारा अब तक का सारा कर्जा उतर जाएगा। पेट्रो, तुम कहाँ जा रहे हो? यहाँ आ जाओ, रुक जाओ। प्लीज पेट्रो, रुक जाओ, मैं तुम्हारी मदद करना चाहती। तुम क्या करने जा रहे हो?
मुझे मत रोको। क्या मैं ये पेन ले सकता हूँ?
ये तुम क्या कर रहे हो? मुझे कुछ समझ नहीं आ रहा।
या तो आप मुझे निकाल दीजिए या मैं खुद चला जाता हूँ। मैं यहाँ नौकरी नहीं करूँगा। मैं यहाँ नहीं आऊँगा।
लेकिन तुम्हें अचानक क्या हो गया? कुछ तो बताओ।
अब मैं दोबारा यहाँ कभी नहीं आऊँगा। सुना तुमने?
तुम्हारा दिमाग खराब हो चुका है।
ये दोनों भी ना।
रुक जाओ, मैंने कहा रुक जाओ। ये तुम क्या कर रहे हो? जरा आराम से चलोगे प्लीज। क्या तुम्हें बुरा लगा मैंने तुमसे इंटरेस्ट की बात की? पर इसमें नाराज क्यों हो रहे हो?
मैंने तुमसे पैसे मांगे थे? नहीं ना? फिर तुम मुझे जलील क्यों कर रही हो? इंटरेस्ट पर पैसे दे रही हो मुझे? मैं सोच भी नहीं सकता। तुम ऐसा कैसे कर सकती हो? हमारी शादी होने वाली थी।
हे, और मेरी फीलिंग्स का क्या? तुमने मुझे अपने क्रिमिनल रिकॉर्ड और बेटे के बारे में पहले क्यों नहीं बताया?
मैं तुम्हें कैसे बताता कि मैं जेल गया था? क्या मैं इस बात को अपने माथे पर लिखवा कर घूमता?
नहीं, लेकिन अपनी बीवी से ये सब छुपाना कहाँ की शराफत है?
क्या?
ये क्राइम है। हाँ, तुमने मुझे दुखी किया है, जानते हो?
क्या? तुम जानती हो?
क्या? हाँ, तुम क्रिमिनल हो।
हाँ, मुझे प्राइस लिस्ट मिल गई है। Thank you. तुम्हारा बहुत बहुत शुक्रिया। माफ़ करना, लेकिन मेरे बॉस का कॉल आ रहा है, तो मैं दोबारा कॉल करता हूँ। कैरोलिना।
हेलो, अगर तुम बिजी नहीं हो तो क्या कॉफ़ी पे मिल सकते हैं? पॉसिबल है तो इसी वक्त आ जाओ।
हाँ ठीक है, मैं पाँच मिनट में आ रहा हूँ। ठीक है, मिलता हूँ। पहले जल्दी से Yana को ये प्राइस लिस्ट मेल कर देता हूँ। हाँ, ये लाइट्स का बिल है, ये साउंड का, ये इक्विपमेंट का हो गया है।
हम्म, ये बहुत बड़ा डिफरेंस है।
सॉरी, मैंने सुना नहीं तुमने क्या कहा।
ओह नहीं, मैं खुद से ही बात कर रही थी, रिपोर्ट को चेक कर रही हूँ।
हाँ बोलो।
हेलो को छोड़ो, ब्यूटीफुल, हमें मिले चौबीस घंटे ज़्यादा हो गए, तुम्हें कुछ याद आ रहा है? ठीक है बेबी, मैं बिजनेस सेंटर के बाहर तुम्हारा इंतज़ार कर रहा हूँ। ओके ओके, मैं तुम्हें पार्क में ही मिलता हूँ।
तुम वहीं पे रुको, मैं आ रही हूँ। लेशा, मैं अभी आ रही हूँ।
लेकिन बीस मिनट में मीटिंग है।
तो क्या हुआ, अगर थोड़ा लेट हो जाऊंगी तो आसमान नहीं गिरेगा।
लेशिया, मुझे भी किसी काम से जाना है।
हाँ चली जाओ।
Thank you.
ठीक है, आप टेंशन मत लीजिए, जैसे पैसे आएंगे मैं ट्रांसफ़र कर दूंगा। ओके ओके, मैं रखता हूँ अभी, मुझे जाना है घर पे।
हेलो, कहे बिना जा रहे हो? आज यहाँ क्यों आए हो? अब किसे फंसाने की कोशिश कर रहे हो?
फंसाने की कोशिश? क्या बात कर रहे हो, मैं कुछ समझा नहीं। अगर तुम पुरानी बात कर रही हो तो मैंने उसे पैसे लिए थे, मैं उसे वापस करने वाला हूँ।
यहाँ खड़े होकर बात कर रहे थे, तुम्हें और कोई जगह नहीं मिली?
<laughs> हाँ हाँ,
तुम्हारे झूठे इल्जामों की वजह से मेरी नौकरी जाने वाली थी, समझे तुम?
तुम अभी तक क्या मुझसे नाराज़ हो? प्लीज़ गुस्सा छोड़ दो, तुम्हारी नौकरी नहीं गई। क्या तुम सब कुछ भूल नहीं सकते? मैं तो बस ऑर्डर फॉलो कर रहा था।
तुम्हें किसने ऑर्डर्स दिए थे?
आ, मैं असल में असल में आ, मैं अपना फ़र्ज़ अदा करना चाहता था, तुम्हारा शुक्रिया कहना चाहता था मैं। इसी तरह तो धंधा चलता है, पैसे के दम पर। ये बहुत सिंपल है, तुमने मेरी मदद की, मैंने थैंक यू बोला, मैंने तुम्हारी मदद की, तुमने मुझे थैंक यू बोला। अब प्लीज़ मुझे जाना होगा, कुछ फ्रेंड्स वेट कर रहे हैं।
तुम किसके ऑर्डर्स की बात कर रहे थे?
इस बारे में मुझे तुम्हारी मदद चाहिए। तुम किसी तरह से भी याना को माई फर्स्ट शो के होस्ट बनने के लिए मना लोगे। मैं उसे मुंह मांगी सैलरी देने को तैयार हूँ।
एक्सक्यूज मी, जरा ऑर्डर लेना।
मेरे लिए एक लाटे और आलमंड क्रोसॉन लेके आना प्लीज़।
सेम मेरे लिए भी।
हम्म।
तुमने याना को चुना है, पर दूसरे कैंडिडेट्स का क्या?
अगर आना की बात करना चाहते हो तो मुझे इससे बात नहीं करनी है। और रही दूसरे कैंडिडेट की बात, तो उनमें से मुझे कोई बेस्ट नहीं लगा। इस काम के लिए याना परफेक्ट रहेगी। मुझे समझ नहीं आ रहा इतने अच्छे मौके को वो ऐसे क्यों ठुकरा रही है।
जानती हो, मैं याना को काफी टाइम से जानता हूं। अगर उसका किसी काम में मन नहीं है तो वो कभी उस काम को नहीं करती।
पहले तुम उससे बात करके तो देखो। मुझे पूरा यकीन है कि तुम ये काम कर लोगे। वह तुम्हें बहुत मानती है, तुम्हारा कहा नहीं टालेगी।
ठीक है ठीक है, मैं कोशिश करके देखता हूं।
लाओ पैसे लाओ।
I am sorry.
I am sorry का मतलब? ओके, तुम ऐसे नहीं मानोगी।
तुम कहाँ जा रहे हो?
तुम्हारे पति से मिलने जा रहा हूँ और कहाँ? अगर मैंने उसे वीडियो कॉल दिखा दिया होता तो मेरे पैसे अब तक मेरे पास होते।
मैं आज रात को दे दूँगी या फिर कल सुबह तक। मैं पूरी कोशिश कर रही हूँ, मेरा यकीन मानो कल सुबह तक पक्का दे दूँगी।
मैं ये आखिरी बार तुम पर भरोसा कर रहा हूँ। अगर कल तक मुझे मेरे पैसे नहीं मिले तो ये वीडियो तुम्हारे पति के पास पहुँच जाएगा।
हाँ।
क्या मैं पर्सनल क्वेश्चन पूछ सकती हूँ?
हाँ, पूछ सकती हो।
<laughs> एक महीने पहले तुम और Yana शादी करने वाले थे, उसके बाद तुम्हें कभी भी एक साथ नहीं देखा। सब ठीक तो है?
हाँ, सब ठीक है। बस हम दोनों काम में कुछ ज़्यादा ही बिजी हो गए थे, इसलिए हमने शादी को पोस्टपोन करने का फैसला किया। कॉफ़ी के लिए शुक्रिया।
<laughs> तुम दोनों की शादी का इंतज़ार रहेगा। <laughs> Thank you.
Good day. ये किसने भेजा होगा?
तुम कहाँ थे? मीटिंग शुरू होने वाली है।
हाँ मुझे पता है, मैं बस आ रहा हूँ।
हम्म।
इस एजेंडा का पहला इशू ये है कि सेलिब्रेशंस की पूरी तैयारी करना, जैसे कि प्लेग्राउंड्स की बुकिंग करना और ऑर्केस्ट्रल कॉन्सर्ट की बुकिंग करना।
सब कुछ प्लान के अकॉर्डिंग चल रहा है। टेक्निकल डिपार्टमेंट एक दो दिन में प्लेग्राउंड पर सेटअप के लिए अपने वर्कर्स को भेजने वाले हैं।
हाँ, और इन सब में कितना वक्त लग जाएगा?
तीन चार दिन में पूरा सेटअप हो जाना चाहिए।
बहुत बढ़िया। और कॉन्सर्ट के बारे में?
हमने वेन्यू को ढूंढ लिया है, बस अब परफॉर्मर्स और मेंटेनेंस स्टाफ का रिक्रूटमेंट करना बाकी है।
लेकिन प्रॉब्लम यह है कि हमारे पास उन्हें देने के लिए फ़िलहाल पैसे नहीं हैं।
जैसे ही मैं पेपर साइन करूँगा पैसा मिल जाएगा। बाय द वे, क्या मेरे पास सारे पेपर वर्क्स हैं यहाँ पर?
हाँ, सब इसमें है।
चलो देखते हैं। लेकिन ये तो इनकम्प्लीट है।
हाँ, ऐसा इसलिए है क्योंकि अभी इवेंट की स्टैंडर्ड प्रैक्टिस स्टार्ट नहीं हुई। हर कोई जानता है कि एडिशनल एक्सपेंसेस कभी भी सामने आ सकते हैं, इसलिए एडवांस में सब अज्यूम करना सही नहीं होगा। अगर पूरे पैकेज का इंतज़ार करना है तो फिर तैयारी भी करनी चाहिए। अगर पैसा अकाउंट में आज ही चला जाए तो फिर बेहतर होगा।
मैं इस तरह किसी भी प्रोजेक्ट पर साइन नहीं कर सकता हूँ जब तक प्रॉपर बजट ना कोट किया गया हो। प्लीज़ जितने भी एक्सपेंसेस लगेंगे उन सबको ऐड कर लो, उसके बाद मैं साइन करूँगा।
मैं समझ सकती हूँ डेनिस, तुम्हारा कहना अपनी जगह बिल्कुल सही है, लेकिन अगर हमने ये कंटिन्यू किया, हमने और देरी की तो कुछ कॉन्ट्रैक्टर काम करने के लिए मना भी कर सकते हैं। उन्हें थोड़ा एडवांस पेमेंट देना होगा।
तो फिर उनके जितने भी एस्टिमेट्स होंगे उन्हें इसमें ऐड करो जल्द से जल्द, और अब काम पर लगो।
तुम्हें हम पर भरोसा नहीं है? मैंने हमेशा बजट कैलकुलेशन ऐसे ही किया है और इससे पहले तो डिपार्टमेंट में किसी को कोई दिक्कत नहीं हुई है और हमारा हर इवेंट सक्सेसफुल भी रहा है। लेकिन आज तुमने सबके सामने मुझे शर्मिंदा किया है।
मैं कुछ भी स्प्लिट करने के लिए नहीं कह रहा हूँ। मैं बस चाहता हूँ कि सारे सेलिब्रेशंस ट्रांसपेरेंट रहें और सब कुछ रूल्स के मुताबिक हो, यही सही रहेगा। यही हमारे काम करने का तरीका रहा है और हमेशा रहेगा, और यही हमारी पॉलिसी है।
हम्म तो फिर आज से पहले कभी मेरे किसी प्रोजेक्ट पर सवाल क्यों नहीं उठाया गया? अगर पहले बिना फाइल देखे साइन करते थे तो आज क्यों नहीं? हम वैसे ही काम करना चाहते हैं जैसे हम हमेशा करते हैं, और जब से तुमने हमारे डिपार्टमेंट में इंटरफेयर करना शुरू किया है तब से तुम लगातार मुझे नीचा ही दिखा रहे हो।
आ, नहीं, वो मेरा कहने का मतलब नहीं था। बात यह है कि मैं किसी और को तुम्हारे साथ फ्लर्ट करते हुए नहीं देख सकता।
फ्लर्टिंग, कम ऑन।
और मुझे भी लगा कि तुम उसके साथ काफ़ी कंफर्टेबल लग रही थी।
क्या कह रहे हो?
याद है ना, तुम ही ने कहा था ऑफिस में Romance नहीं करना है।
<laughs> वो फ्लर्ट नहीं कर रहा था, हम बात कर रहे थे। मैंने वहाँ एंड्री को बस एक इंपॉर्टेंट डिस्कशन के लिए बुलाया था और हमने साथ में कॉफ़ी पी, बस इतना ही।
बुलाया तुमने उसे था, लेकिन पेमेंट तो उसने की ना।
क्योंकि बिल वो पे कर रहा था। उस वक्त मैं उसकी फ्यूचर वाइफ के बारे में बात कर रही थी और तुम यहाँ दिमाग में क्या क्या सोचकर बैठ गए। मैं उसकी गर्लफ्रेंड को शो में होस्ट के लिए ऑफर कर रही हूँ, इसीलिए मैंने एंड्री को कहा कि उसे बात करके मना ले, बस इतना ही।
तो फिर तुमने उस औरत को वहाँ कॉफ़ी पीने क्यों नहीं बुलाया?
क्योंकि वो मुझे मना कर देती, वो टीवी में इंटरेस्टेड नहीं है। लेकिन उस शो के डायरेक्टर होने के नाते एंड्रीस उस इंसान के साथ काम करना चाहेगा जो उसके दिल के बहुत करीब है, शायद वो उसे मना ले। <laughs> मैं जानती नहीं थी कि तुम इतना जेलस हो।
क्या तुम मुझे बताओ कि तुमने इस तरह का तमाशा क्यों खड़ा किया? मैं इस कंपनी का सीईओ हूँ और उसी के नाते मैंने कुछ सवाल पूछे थे जो कि मेरा हक है। तुम दूसरों के सामने इस तरह का गलत एग्जाम्पल सेट करने की कोशिश क्यों कर रही हो? हाँ, हम हस्बैंड वाइफ हैं, लेकिन हम यहाँ काम करते हैं और तुम्हें मुझे रिस्पेक्ट करना होगा। अब वो लोग क्या सोच रहे होंगे कि मैं अपनी बीवी के सामने चुप रहा और ये सब मैंने इसलिए किया क्योंकि तुम मेरी बीवी हो? है ना, अब तुम कुछ कहोगी या नहीं? तुम बाकियों के सामने मेरी इंसल्ट करने की कोशिश क्यों कर रही थी?
नहीं, मुझे कुछ भी नहीं कहना है। मैं तुम्हें सफाई देने के कोई मूड में नहीं हूँ।
Ana, देखो, हम यहाँ ऑफिस में काम करते हैं। ये बिजनेस है, क्या तुम्हें समझ में नहीं आता है? क्या तुम्हें कुछ समझ आ रहा है या तुम इसी तरह मुझे इंसल्ट करती रहोगी?
अच्छा, और मेरी इंसल्ट का क्या? मेरे फैसले पर तुम्हें भरोसा नहीं है जो सबके सामने मुझे सवाल जवाब कर रहे थे? मैं जानती हूँ तुम ऐसा क्यों कर रहे हो, क्योंकि तुम मुझ पे भरोसा नहीं करते और इसी बात से तो मैं हर्ट हूँ।
Ana, तुम्हें काम से रिलेटेड बातों को पर्सनली नहीं लेना चाहिए।
ओह रियली? तो फिर मैं पर्सनली कैसे न लूँ? साफ दिख रहा है तुम मुझ पर अटैक कर रहे थे, एस्टिमेट्स ऐड कर रहे थे। पहले मैं सारे डिसीजंस अकेले ले सकती थी, लेकिन अब नहीं ले सकती।
Ana, किसी भी बिजनेस को सक्सेसफुल बनाने के लिए सब कुछ ट्रांसपेरेंट होना चाहिए और ट्रांसपेरेंसी सिर्फ एक ही रीजन से आती है, जब कंपनी के सीईओ को हर एक बात की पूरी पूरी जानकारी दी जाए। मुझे समझ नहीं आता तुम्हारे डिपार्टमेंट को।
अच्छा, मैं समझ गई। तुम्हें हमारे डिपार्टमेंट पर भरोसा नहीं है, सही कह रही हूँ ना मैं?
Ana, मेरा ये कहने का मतलब नहीं था और ये बात तुम भी अच्छे से जानती हो।
अच्छी बात है, अगर तुमने ऐसा नहीं कहा तो फिर पहले जैसे सब कुछ चलने दो। मैं वैसे ही काम करती रहूंगी जैसे मैं पहले करती थी। ओके, चलो अब बात खत्म हो गई। आज रात को मिलते हैं डेनिस। ये इतना स्टबर्न क्यों होता जा रहा है? क्या इसे सब कुछ समझ में आ गया है? मैं क्या करूंगी अगर उसने सब कुछ डबल चेक करना शुरू कर दिया तो? विक्टर कल पैसे लेने आ रहा है। नहीं, उसे बजट पर आज के आज साइन करना ही होगा। मेरे पास और कोई ऑप्शन नहीं है।
डेवलपमेंट डिपार्टमेंट के प्रमोशनल एक्सपेंसेस को ठीक से चेक करो। ये किसने भेजा होगा और Ana इस बात से इतनी क्यों चिढ़ रही थी?
हनी, मुझे भूख लगी है, चलो ना हम बाहर जाकर लंच करते हैं।
मुझे भूख नहीं है।
<laughs> ओ बेबी, गलती हो गई, अब मुझे माफ़ कर दो ना। हाँ, मैंने थोड़ा ओवर रिएक्ट कर दिया होगा। I am sorry, लेकिन मैं सही कह रही थी। <laughs> एस्टिमेटेड एक्सपेंसेस में चेंजेस तो होते ही रहते हैं।
पहले इसे देखो।
<laughs> क्यों, मैंने इसमें ड्राफ्ट किया है, मैं जानती हूँ इसमें क्या है।
मैं कह रहा हूं देखो इसे। ये दूसरे डिपार्टमेंट्स की रिपोर्ट्स हैं। अब अपने और उनके बजट्स की ट्रांसपेरेंसी को कंपेयर करो, तब तुम्हें समझ में आएगा।
लेकिन बेबी, तुम खुद ही कहते हो कि लोग ज़्यादा इंपॉर्टेंट होते हैं और तुम प्रोटोकॉल पे भरोसा कर रहे हो, मतलब अब तुम्हें मुझ पर भरोसा नहीं है?
बकवास। मैं एक बार फिर से समझाता हूं, मुझे तुम पर पूरा भरोसा है, लेकिन सिर्फ मैं ही नहीं हूं जो तुम्हारे बजट पर सवाल उठा रहे हैं।
ठीक है, अगर ये तुम्हारा फाइनल डिसीजन है तो जो कहोगे वही करूँगी। तुम जो चेक करना चाहो वो कर सकते हो, लेकिन मुझे इवेंट के लिए अभी के अभी पैसे चाहिए। ये बहुत अर्जेंट है। प्रोजेक्ट इसके बिना नहीं बढ़ पाएगा और ये आखिरी बार है जो मैं ऐसा कर रही हूँ। क्या तुम पैसे ट्रांसफ़र करोगे please Dennis? Thank you baby. वाह, कॉन्सर्ट के लिए अकाउंट में पैसे आ गए हैं। अब हम काम करना शुरू कर सकते हैं।
अब तुम क्या करोगी? कॉन्सर्ट के इस बजट से विक्टर को पेमेंट कर दोगी? समझ गई Ana, कल सबके सामने तुम्हारा असली चेहरा आ जाएगा।
एंड्री सुनो, हमें पता लगाना होगा कि मेरी बहन का विक्टर के साथ क्या एग्रीमेंट हुआ है। तुम्हारी मदद चाहिए।
हाँ बोलो, क्या बात है? मैं काम में बिजी हूँ।
हमें इसी वक्त बात करनी होगी, अकेले में।
ठीक है, मैं दस मिनट में मिलती हूँ। हाँ, मुझे क्यों बुलाया है?
हाय, मुझे सच बताओ, चल क्या रहा है? हाँ,
मैं कुछ समझी नहीं।
अनजान मत बनो, ये बताओ। वो विक्टर, मैंने उसे ऑफिस के बाहर देखा था, वो वहां क्या कर रहा था?
वो अपनी गर्लफ्रेंड से मिलने आया होगा। वैसे भी इससे मेरा क्या लेना देना?
वो लैपटॉप जिसे मेरे अपार्टमेंट से चुराया गया था, क्या वो सब तुमने करवाया था? वो गुंडे तुमने भेजे थे?
तुमने सच में ये बात करने के लिए मुझे यहाँ बुलाया है? मेरे पास इतना वक्त नहीं है।
मैं तुम्हें वार्न कर रहा हूं, अगली बार मैं ऐसी हरकत बर्दाश्त नहीं करूंगा।
तुम मुझे आंखें क्यों दिखा रहे हो? मैंने कुछ गलत तो नहीं किया है। तुम बस किसी तरह मुझसे विक्टर के बारे में इंफॉर्मेशन लेना चाहते हो, लेकिन तुम्हारे पास कोई सबूत नहीं है।
सबूत है मेरे पास। मेरा चुराया हुआ लैपटॉप डेनिस मेरे पास लेकर आया था। वो तुम्हारे घर कैसे पहुंचा? चलो अब सच बता भी दो कि तुम्हारा विक्टर के साथ क्या रिश्ता है। Yana, उस वक्त मैंने तुम्हें एक्सपोज नहीं किया था, लेकिन मैं चाहूं तो अब भी कर सकता हूं।
वो डेनिस को वीडियो भेजने की धमकी दे रहा है। वो वही वीडियो है जो तुमने अपने घर में लिया था। क्या अब तुम खुश हो?
अब वो तुमसे क्या चाहता है?
पैसे मांग रहा है। कल दोपहर को मैं उसे पैसे ऑफिस के पास वाले कैफे में देने वाली हूँ।
गलती तुम्हारी है। सांप के अपनी पूंछ को काटने वाली कहावत को सच कर दिया, अपने आप को मुसीबत में डाल दिया। मैंने कहा भी था कि अभी सुधर जाओ।
ओह, तुम तो बहुत बड़े समझदार हो ऑन्ड्री। तुम्हारे लिए मुश्किल नहीं होगा पुरानी लाइफ को छोड़कर एक नई जिंदगी शुरू करना। याद है तुम कस्में खाते थे मुझसे प्यार करते हो, और अब क्या हुआ? तुम किससे प्यार करते हो? मुझसे तो नहीं। और पता नहीं मेरी बहन के लिए तुम्हारा ये प्यार कब तक कायम रहेगा। दो साल शायद, या फिर तीन, या फिर पाँच।
ये तुम क्या कह रही हो? हाँ?
नहीं ऑन्ड्री, तुम्हें ये ध्यान देना होगा। अगर मेरी बहन को सच पता चल गया तो तुम्हें लगता है वो तुम्हें माफ करेगी? क्योंकि तुम्हें सब कुछ पता था और फिर भी तुम इसके बारे में चुप रहे। हम सबके पास राज है। दूध के धुले तो तुम भी नहीं हो, इसलिए प्लीज बार बार ब्लेम करना बंद करो। और मैं सच कहूँ तो एटलीस्ट मैं ऑनेस्ट हूँ।
हो गया तुम्हारा?
नहीं, बिल्कुल नहीं। तुम जताते हो कि तुम ईमानदार हो और बहुत अच्छे हो, जबकि तुम अपने फायदे के लिए किसी को भी धोखा दे सकते हो, वो भी अपनों को। तुम झूठ बोल सकते हो, फिर चाहे तुम झूठ को प्यार का नाम दे दो, लेकिन सच बात तो ये है कि
चुप हो जाओ Yana. Ana के बारे में बात करने का तुम्हें कोई हक नहीं है, समझे तुम?
हम्म, मुझे लेक्चर देने की जरूरत नहीं है। सच तो ये है कि तुम एक औरत से झूठ बोल रहे हो जिसे अमनीशिया हुआ है। इसलिए मुझे ज्ञान बांटना बंद करो, समझ गए तुम?
कोई मेरे सच्चे जज्बात समझ ही नहीं सकता, क्योंकि मैंने उन्हें छुपाना सीख लिया है। अब मैं सबको बताऊंगी कि तुम्हारी असलियत क्या है Yana. जब कोई आसमान से गिरता है तो कितनी तकलीफ होती है, क्योंकि अब गिरने की बारी तुम्हारी है।
अंदर आ सकता हूँ?
ओह हाय, हेलो एंड्री, तुम्हें कॉफ़ी चाहिए?
Coffee? Thank you very much. हम्म, अच्छी खुशबू आ रही है। इसमें लेमन भी है।
हाँ, इसमें लेमन है।
एस्प्रेसो रोमानो।
तुम जानते हो?
ये Yana को बहुत पसंद है। तुम दोनों के टेस्ट आपस में बहुत मिलते हैं, है ना?
क्या तुम्हें इसी बारे में बात करनी थी? मेरे पास अभी वक्त है, तुम बात कर सकते हो।
इतनी जरूरी बात नहीं है।
एक्सक्यूज मी डेनिस, तुम बिजी हो लेकिन कुछ देने आई हूँ। तुम्हारे लिए पैकेज आया है।
Thank you.
एक्सक्यूज मी, थोड़ा अर्जेंट है।
कोई बात नहीं।
एना डब्रोवाल्स्की कंपनी के पैसों का गलत इस्तेमाल करी है, उसका प्रूफ है। क्या ये कैसे हो सकता है?
पैसे कहाँ पे हैं?
मैं तुम्हें सिर्फ थर्टी फाइव थाउजेंड दे सकती हूँ।
ये कैसा मजाक है? ठीक है, मैं तुम्हारे पति के पास जा रहा हूँ।
अगर इस वक्त यहाँ से तुम चले गए तो कुछ भी नहीं मिलेगा, लेकिन अगर तुम रुक गए तो बहुत सारा पैसा तुम्हें मिल सकता है। सारा पैसा नहीं, लेकिन काफी कुछ मिलेगा। इसके बारे में सोचो।
मुझे मेरे पूरे पैसे चाहिए और वो मुझे अभी के अभी चाहिए।
पता नहीं लेशिया ने और क्या लाने को कहा था। हाँ, हमें उसकी मदद करनी चाहिए।
तुम बीच में मत पड़ो, वो खुद ही सब संभाल लेगी। तुम फिर से अपनी इंसल्ट करवाना चाहते हो।
हाँ, तुम सही कह रही हो।
तुम कॉफ़ी ऑर्डर कर दो, मैं मेन्यू देखकर पिज़्ज़ा ऑर्डर कर देती हूँ, ठीक है?
ठीक है, जाओ। इतना याद रखना, पूरी जिंदगी तुम्हें मर मर के जीना होगा और मैं तुम्हें बर्बाद कर दूंगी। मैं तुम्हें खत्म कर दूंगी। सुना तुमने? क्योंकि तुम अभी जानते नहीं हो कि डेनिस तुम्हें पैसे देगा या नहीं देगा, तो तुम्हारे हाथ में कुछ नहीं आने वाला है। पैसा भी नहीं मिलेगा और खतरा भी मोल लोगे।
ठीक है, मैं रख लेता हूँ जो तुम लेकर आई हो।
ये सब क्या हो रहा है?